नहीं, हरियाणा में विरोध नहीं, हरियाणा में विरोध नहीं है।
हाँ, देखा गया अभी तमाम बच्चे।
अभी एक नेशन, एक नेशनल हमने कराया था, आपने देखा होगा 300 कुछ बच्चे हरियाणा के पार्टिसिपेट किए हैं। हरियाणा में विरोध नहीं है, एक अखाड़ा और एक परिवार।
कौन है वो परिवार, कौन है वो अखाड़ा?
परिवार देख रहे हैं आप, ये जीजा साली क्या क्या चल रहा है, परिवार आपको दिखाई पड़ रहा है। तीन लोग बचे हैं, पहले सात ओलंपियन धरने पर बैठे थे, अब तीन बैठे हैं। नौ, सात या नौ बैठे थे, अब तीन बैठे हैं। पहलवान इनके सपोर्ट में आ नहीं रहे हैं। अब इन्होंने खाप पंचायत को आमंत्रित किया, भ्रमित करने का काम कर रहे हैं, अपने समाज को भ्रमित करने का काम कर रहे हैं। मैं जाट समाज के लोगों से कहना चाहता हूं कि मैं ये लड़ाई आपके बच्चों की लड़ रहा हूं। इनको तो सब मिल चुका, इनको तो सब नवाजा जा चुका है। पद्मश्री इनके पास है, अर्जुना अवार्ड इनके पास है, द्रोणाचार्य इनके पास है, भारत रत्न इनके पास है। लेकिन वो बच्चे जो गरीब परिवार के अभी हैं और अपना खून पसीना बहा रहे हैं, और परिवार भी कहीं ना कहीं अपने आप अपनी ज़रूरतों को रोक करके, कटौती करके उन पहलवानों का भरण पोषण कर रहा है, उनकी ज़रूरतें पूरा कर रहा है। ये लड़ाई तो हम उनकी लड़ रहे हैं, इनको तो सब मिल चुका है। अब ये खेल रोक रहे हैं, क्यों भाई खेल रोकना चाहते हो? बृजभूषण सिंह के खिलाफ जांच चल रही है, न्यायपालिका मुझे सजा देगी, दिल्ली पुलिस मेरे ऊपर चार्जशीट लगाएगी, तो इस बहाने आप खेल क्यों रोक रहे हो? ये अंडर फिफ्टीन का नेशनल क्यों नहीं हो रहा है? जूनियर का नेशनल क्यों नहीं हो रहा है? ट्वेंटी थ्री का नेशनल क्यों नहीं हो रहा है? ओपन नेशनल क्यों नहीं हो रहे हैं? ये प्रतियोगिताएं सारे क्यों रोक रहे हैं? लड़कियों का कैंप क्यों बंद है? चलो लखनऊ मत लगाओ, लखनऊ मत लगाओ, और मैं कहता हूँ लखनऊ और सोनीपत मत लगाओ। मेरी दृष्टि से आज भी मैं कहता हूँ लड़कियों और लड़कियों का कैंप एक जगह नहीं होना चाहिए, अलग अलग होना चाहिए। तो आप दिल्ली में लगा दो, आप गांधीनगर में लगा दो, आप पूना में लगा दो, आप पटियाला में लगा दो, तमाम सेंटर हैं देश के, देश के अंदर जो साई के हैं, आप कहीं भी लगा दो। ये कैंप क्यों बंद है? ये कुश्ती की सारी गतिविधि क्यों बंद है? ये क्रूशियल समय है, इसी में एशिया एशियन गेम्स है, इसी में ओलंपिक है, नए बच्चे तैयारी कर रहे हैं, इनको हराएंगे, ये ट्रायल दे करके देख लें, इनको हराएंगे। तो आप चाहते हो कि एशियन गेम्स का मेडल केवल मेरे नाम लिखा जाए, ओलंपिक का मेडल कोई मेरे नाम लिखा जाए, इसके अलावा नए बच्चे ना हुए। अभी अमन को देखिए, अमन गोल्ड मेडल लेकर के आया है। अभी और बच्चों को देखिए, बजरंग के वेट कैटेगरी में कौन सा बच्चा मेडल लेकर के आया है। तो आप, मैं ये लड़ाई मैं आपके चैनल के माध्यम से हरियाणा के जो पहलवान परिवार के लोग जुड़े हैं उनसे कहना चाहता हूं कि ये लड़ाई मैं अपनी नहीं लड़ रहा हूं। मेरा कार्यकाल तो दस दिन पंद्रह दिन जिस दिन भी चुनाव होगा समाप्त हो जाएगा, क्योंकि तीन टर्म हो चुका है, मैं लड़ नहीं सकता हूँ। ये लड़ाई मैं आपके बच्चों के भविष्य की लड़ रहा हूँ और ये आंदोलन करके आपके बच्चों का भविष्य खत्म कर रहे हैं। इस बात को आप गंभीरता से सोचिए।